तो हम यहाँ पे प्राचीन इतिहास के चैप्टर कर रहे हैं, हमने काफ़ी चैप्टर कर लिए हैं और अब जो है हमारा जो नेक्स्ट टॉपिक है वो है बौद्ध धर्म। तो हम यहाँ पे बौद्ध धर्म करेंगे। तो आपको बता दें कि बौद्ध धर्म से जितने भी इंपॉर्टेंट पॉइंट बने हैं, जो भी नोट्स बने हमने यहाँ पर लिखे हैं जो कि एग्जाम में पूछे गए हैं, इसके एक एक पॉइंट जो है वो एग्जाम की दृष्टि से काफ़ी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि हमने ये एन बेस्ड जो नोट्स हैं इसको बनाए हैं। तो यहाँ पे सिक्स से लेकर टेंथ तक के जितने भी यहाँ पर जो चैप्टर हैं हिस्ट्री के, और उस आधार पर हमने ये यहाँ पर बनाया हुआ है। तो चलिए यहाँ पर देख लेते हैं। इसके साथ ही अगर हम बात करें तो एक बार हम आपको क्लास सिक्स में दिखाते हैं, क्योंकि क्लास सिक्स में भी बौद्ध धर्म के बारे में यहाँ पे दिया गया है, वहाँ से बहुत से इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो कि जो कि एग्जाम के दृष्टि से इंपॉर्टेंट है। तो क्लास सिक्स में अगर आप देखना चाहते हैं तो इसमें चैप्टर सिक्स है यहाँ पर, नए प्रश्न नए विचार। इसमें बुद्ध की कहानी के बारे में दिया गया है, बताया गया है कि जो बौद्ध धर्म के संस्थापक हैं वो सिद्धार्थ है, जिनको गौतम के नाम से जाना जाता है। तो इस प्रकार से आप देख सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर सारनाथ का यहाँ पे स्टेचू है, ये भी है यहाँ पर, इसमें दिया गया उपनिषद के बारे में दिया गया है। और इसके साथ ही अगर हम बात करें यहाँ पे तो व्याकरणविद पाणिनि के बारे में दिया गया, पाणिनि के बारे में एग्जाम में बारह पूछा जाता है। और इसके जिन्होंने यहाँ पर संस्कृत भाषा के प्रयोग और नियमों को सूत्र दिया था। उसके साथ ही यहाँ पे जैन धर्म है। तो हम इस चैप्टर में जो है अभी हम इस पार्ट में केवल बौद्ध धर्म के बारे में बात करेंगे। जो नेक्स्ट पार्ट हमारा होगा उसमें हम जैन धर्म में देखेंगे, उसके बाद हम ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन भी यहाँ पे करेंगे। तो सबसे पहले हम यहाँ पे एनसीईआरटी के जो क्लास सिक्स में जो पॉइंट दिए हैं पहले हम उनकी बात कर लेते हैं। तो बौद्ध धर्म के जो संस्थापक थे वो सिद्धार्थ थे, जिन्हें गौतम के नाम से भी जाना जाता है। इनका जन्म लगभग 2500 वर्ष पूर्व हुआ था। तो आपको बता दें जो gotam budha थे उनके बचपन का नाम सिद्धार्थ था, तो उन्होंने ही बौद्ध धर्म की संस्थापना की थी। बुद्ध क्षत्रिय थे तथा शाक्य नामक एक छोटे से गण से संबंधित थे। युवावस्था में ही ज्ञान की खोज में उन्होंने घर घर के सुखों को छोड़ दिया। तो आपको बता दें कि ये भी एग्जाम में पूछा गया है कि जो बुद्ध थे वो किस यहाँ पर किस में किस छोटे से गण में आते थे, तो ये क्षत्रिय थे और शाक्य में आते थे। इसके साथ अगर हम बात करें तो ज्ञान की प्राप्ति के लिए उन्होंने बौद्ध गया, जो कि बिहार में पड़ता है, एक पीपल के नीचे कई दिनों तक तपस्या की, अनंतः उन्हें ज्ञान की ज्ञान प्राप्त हो गया। यहीं से वे वाराणसी के निकट सारनाथ गए, जहां उन्होंने पहली बार उपदेश दिया। तो एग्जाम में पूछा सकता है, एनसीईआरटी में है ये चैप्टर, तो वहाँ पे पूछा सकता है कि सबसे पहले उन्होंने कहाँ उपदेश दिया था, तो सारनाथ में। कुशीनारा में मृत्यु से पहले का शेष जीवन पैदल यात्रा करने व एक स्थान से दूसरे स्थान की यात्रा करने में लोगों को शिक्षा देने में व्यतीत किया। बुद्ध ने शिक्षा दी कि यह जीवन कष्टों और दुखों से भरा है, जो हमारी इच्छा और लालसाओं के कारण होता है। बुद्ध ने इसे लिप्सा या का लिप्सा का तृप्छा यानी तृष्णा कहा। बुद्ध ने शिक्षा दी कि आत्मसंयम बनाकर ऐसी लालसा से मुक्ति पाई जा सकती है। तो ये इन्होंने कहा था बुद्ध ने कि अगर इस प्रकार की जो यहाँ पे जो लालसा अगर इससे मुक्ति पानी है तो आत्मसंयम बनाना पड़ेगा। उन्होंने लोगों को दयालु होने तथा मनुष्यों के साथ साथ जानवरों के जीवन पर भी आदर करने की शिक्षा दी। वे मानते थे कि हमारे कर्मों का परिणाम वर्तमान जीवन के साथ साथ बाद के जीवन को भी प्रभावित करता है। बुद्ध ने अपनी शिक्षा प्राकृत भाषा में दी, जिसे सामान्य लोग भी उनके संदेश को समझ सके। तो ये इंपॉर्टेंट है, पूछा सकता है कि बुद्ध ने जो अपनी शिक्षा दी थी वो किस भाषा में दी थी, तो प्राकृत भाषा में यहाँ पर दी थी। तो इसके साथ अगर हम बात करें तो यहाँ पे सारनाथ की बात कही है एनसीईआरटी क्लास सिक्स में। इस इमारत को स्तूप के नाम से जाना जाता है। यहीं पर बुद्ध ने अपना सर्वप्रथम उपदेश दिया था। इसी घटना को स्मृति में यहाँ स्तूप का निर्माण कराया गया। तो सबसे पहले आपको बता दें कि यहीं पर सारनाथ में सारनाथ में जो है गौतम बुद्ध ने अपना प्रथम उपदेश दिया, तो इसलिए ये स्तूप बनाया गया। अब हम यहाँ पे बात करते हैं डिटेल से, ये तो था यहाँ पर एनसीईआरटी क्लास सिक्स में जो कि दिया गया था। चलिए यहाँ पे बात करते हैं। तो आपको बता दें कि mahatma budha का जो जन्म हुआ था वो पाँच सौ तिरसठ बीसी पूर्व हुआ था। इनका जो जन्म हुआ था, जन्म स्थान जो है वो कपिल वस्तु जो कि लुम्बिनी में पड़ता है। अगर एग्जाम में पूछा जाए कपिल वस्तु या लुम्बिनी दोनों में से कोई भी ऑप्शन, तो आप यहाँ पे लगा सकते हैं। बचपन का नाम इनका सिद्धार्थ था और इनके पिता का नाम शुद्धोधन था, जो कि शाक्य कुल के प्रधान थे। वहीं अगर हम बात करें तो इनकी माता का नाम महामाया था, लेकिन इनकी माता जो थी वो बचपन में ही मर गई। तो इनका जो लालन पालन किया था वो महाप्रजापति ने किया था, जो कि इनकी कह सकते हैं कि सौतेली माँ थी। उसके बाद अगर हम बात करें तो इनकी पत्नी का नाम यानी गौतम बुद्ध की पत्नी का नाम यशोधरा था और इनका एक पुत्र भी था जिनका नाम राहुल था। तो आपको बता दें कि mahatma budha ने जब यहाँ पर एक ऐसी घटना देखी जहाँ पे एक वृद्ध को देखा उन्होंने, वहीं एक रोगी को देखा और एक लाश को देखा और एक संन्यासी को देखा, तो इन सब चीज़ को देख करके गौतम बुद्ध जो है उन्होंने वैराग्य धारण कर लिया। तो इस प्रकार से जब उनतीस वर्ष के थे तो उन्होंने गृह त्याग कर लिया। तो गृह त्याग की जो घटना है उसको क्या कहा जाता है, तो गृह त्याग की जो घटना है उसको महाभिनिष्क्रमण कहा जाता है। ये एग्जाम में पूछा था, यहीं से सभी क्वेश्चन जो है यहीं से बनना स्टार्ट हो जाते हैं। तो जब उन्होंने गौतम बुद्ध ने उनतीस वर्ष की अवस्था में जब गृह त्याग किया तो उसको महाभिनिष्क्रमण कहा जाता है। उनके साथ एक घोड़ा भी था तो उसका नाम कंथक था। वहीं उनके साथ एक सारथी था जिसका नाम चन्ना था। तो ये सभी के सभी एग्जाम में पूछे जाते हैं। वहीं अगर हम बात करें तो उनतीस वर्ष की आयु में तो इन्होंने गृह त्याग किया। उसके साथ जैसे इनकी आयु पैंतीस वर्ष हुई तो इनको ज्ञान की प्राप्ति हो गई। तो इन्होंने यहाँ पे अगर हम बात करें तो यहाँ पे जो इनकी ग्राम, जो इनको ज्ञान की प्राप्ति हुई थी वो बोध गया बिहार में हुआ था। स्थान का नाम बोध गया है। और किस नदी के किनारे हुआ तो वो नीलंजना नदी है, उसके किनारे इनको ज्ञान की प्राप्ति हुई। उस जिस वृक्ष के नीचे इन्होंने को ज्ञान की प्राप्ति हुई वो पीपल का वृक्ष था। और वहीं अगर हम बात करें घटना की तो इस घटना को निर्वाण कहते हैं। तो ज्ञान की प्राप्ति की घटना को निर्वाण कहते हैं। कहाँ पर हुआ था तो ज्ञान की प्राप्ति बोध गया में, किस नदी के किनारे हुआ था तो नीलंजला, और किस वृक्ष के नीचे, पीपल के वृक्ष के नीचे गौतम बुद्ध को यहाँ पर ज्ञान की प्राप्ति हुई थी। इन्होंने जो अपना प्रथम उपदेश था वो सारनाथ में दिया था, तो इसीलिए हमने आपको बताया कि इन्होंने प्रथम उपदेश सारनाथ में दिया था, इसलिए एनसीईआरटी में दिया गया है कि उनकी याद में वहाँ पे सारनाथ का स्तूप बनाया गया है। इस घटना को जो है, इस घटना को धर्म धर्म चक्र परिवर्तन कहते हैं। तो ये एग्जाम में पूछा था कि उपदेश जब दिया तो उस घटना को क्या कहते हैं, तो उसे धर्म चक्र परिवर्तन कहते हैं। यही आपको ध्यान रखना है कि जब उन्होंने गृह त्याग की तो उसको क्या कहते हैं, उस घटना को महाभिनिष्क्रमण कहते हैं। और जब इन्होंने प्रथम उपदेश दिया तो उसको धर्म, देखिए जब उपदेश देंगे यानी कोई धर्म की बात कहेंगे तो धर्म चक्र परिवर्तन हो जाएगा। सर्वाधिक जो उपदेश दिए थे ये इन्होंने श्रावस्ती में दिए, ये भी एग्जाम में पूछा गया है।
इसके साथ अगर हम बात करें तो इनके दो इनके शिष्यों की बात कर लेते हैं, क्योंकि एग्जाम में पूछा जाता है। तो इनके जो पहले शिष्य थे वो आनंद और उपाली थे, और जो इनका अंतिम जो शिष्य रहा वो सुबद्ध था। तो ये एग्जाम में पूछा जाता है कि सबसे लास्ट का जो शिष्य था गौतम बुद्ध का वो कौन था, तो सुबद्ध। इनकी अगर हम मृत्यु की बात करें तो इनकी मृत्यु चार सौ तिरासी बीसी पूर्व होती है, और इनकी जो मृत्यु होती है वो हिरण्य हिरण्यवती नदी के के पास होती है। और स्थान की बात करें तो कासिया, जो कि यूपी उत्तर प्रदेश में पड़ता है। अब यहाँ से एग्जाम में पूछा जाता है तो इनकी जो घटनाएँ हैं और जो यहाँ पे उसके प्रतीक हैं वो यहाँ पे अगर हम बात करें तो यहाँ पे दर्शाए गए हैं। देखिए गौतम बुद्ध में जो गर्भ है, यानी जब माता के पेट में थे तो उसको दर्शाने के लिए हाथी का प्रयोग किया गया है। वहीं इनके जन्म को कमल से दिखाया गया है। जब इनका जन्म होता है तो उसको जो प्रदर्शित करने के लिए जो प्रतीक बनाया गया है वो कमल को बनाया गया है। युवा अवस्था को सांड से दिखाया गया है। गृह त्याग की घटना को घोड़े से दिखाया गया है। वहीं जो ज्ञान प्राप्ति है इसको बोधि वृक्ष या पीपल के वृक्ष से दिखाया गया है। और जो इनका प्रथम प्रवचन है इसको मृग सहित चक्र से दिखाया गया है, और जो इनकी मृत्यु हुई है उसको स्तूप से दिखाया गया है। तो इस प्रकार से यहाँ पे आप देख सकते हैं गौतम बुद्ध को, यही वो वृक्ष है पीपल का जिसको बोध वृक्ष भी कहते हैं। और इन्होंने बिहार के पास जो है इसी वृक्ष के नीचे इन्होंने इनको ज्ञान की प्राप्ति हुई थी। इसीलिए आपको पता होना चाहिए कि बिहार का जो राजकीय वृक्ष है वो यही पीपल का वृक्ष है। अब बात करते हैं बुद्ध के दर्शन की। तो बुद्ध, भगवान बुद्ध ने चार आर्य सत्य दिए थे, जिसमें इन्होंने कहा था, जो चार आर्य सत्य थे इसमें एक दुख था, यानी इन्होंने कहा कि इस इस जीवन में दुख है, दुख समुदाय, इन्होंने कहा कि सभी दुख जो है वो सभी को प्राप्त होता है। दुख निरोध, इन्होंने कहा कि दुखों से निवारण भी मिल सकता है। और दुख दुख निरोध गामिनी प्रतिपद, इन्होंने कहा कि इस इन दुखों को कैसे आप छुटकारा पा सकते हैं। तो इसके लिए इन्होंने अष्टांग मार्ग दिया। तो देखिए अष्टांग मार्ग में क्या है यहाँ पर, तो दुखों से निपटारा के लिए इन्होंने अष्टांग मार्ग बताए थे। तो अष्टांगिक मार्ग में इन्होंने कहा कि सम्यक दृष्टि यानी अच्छा नजरिया होना चाहिए, सम्यक वाक यानी अच्छा बोलना होना चाहिए, सम्यक कर्म अच्छे कर्म होना चाहिए, सम्यक वा व्यायाम यानी व्यायाम भी करते रहना चाहिए, सम्यक आजीविका अच्छी आजीविका होनी चाहिए, सम्यक स्मृति यानी ध्यान होना चाहिए, अच्छा ध्यान होना चाहिए, सम्यक संकल्प और यानी दृढ़ संकल्प होना चाहिए। अगर आप किसी भी काम को कर रहे हैं तो एक दृढ़ संकल्प आपका होना चाहिए, और सम्यक समाधि यानी इसमें ध्यान भी होना चाहिए। तो अगर इन्होंने कहा कि अगर कोई भी व्यक्ति इन आठ मार्गों को अपनाता है तो वो कभी भी जीवन में दुखी नहीं हो सकता। तो इस प्रकार से इन्होंने बताया है इस, इसके बारे में। तो देख सकते हैं यहाँ पर ये आठ जो मार्ग हैं इनके, ये याद रखिए कि एक एक बार फिर से बताते हैं कि सम्यक दृष्टि, अच्छा नज़रिया होना चाहिए, अच्छी अच्छा बोलने वाला होना चाहिए, अच्छे कर्म होना चाहिए, अच्छा व्यायाम होना चाहिए, और जीवन को यापन करें तो एक आजीविका भी होनी चाहिए, अच्छा ध्यान होना चाहिए, स्मृति संकल्प यानी दृढ़ संकल्प होना चाहिए किसी भी काम को करने के लिए, और समाधि यानी ध्यान होना चाहिए।
वहीं अगर हम बात करें तो इनके इनके इन्होंने जो आचार संहिता दी थी उसमें इन्होंने कहा था कि हिंसा ना करें, झूठ नहीं बोलें, पराये धन का लोभ नहीं करें, नशा ना करें और दुराचार से दूर रहें। तो ये इनके कुछ आचार संहिता थे जो इन्होंने दिए थे। अब बात करते हैं बौद्ध धर्म के ग्रंथों की। बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम पूछा जाता है तो बौद्ध बौद्ध धर्म के जो ग्रंथ है उसको त्रिपट त्रिपिटक कहते हैं। इसमें जो तीन पिटक हैं, एक था सुप्त पिटक। सुप्त पिटक में इसमें क्या दिया गया है तो इसमें बुद्ध के उपदेशों के बारे में वर्णन किया गया है। दूसरा है विनय पिटक, तो इसमें संघ के नियम के बारे में बताया गया है कि क्या क्या नियम है बौद्ध धर्म के। वहीं जो तीसरा है वो है अभिधम्म पिटक, और इसमें बुद्ध का दर्शन के बारे में बताया गया है। अब देखिए इसके बाद अगर हम बात करें जब बुद्ध की मृत्यु बुद्ध की मृत्यु के बाद बौद्ध धर्म के प्रचार प्रसार के लिए चार बौद्ध समितियाँ आयोजित की गई थी। तो ये एग्जाम में पूछा था कि चार बौद्ध समितियाँ कहाँ कहाँ हुई जब बौद्ध धर्म की जब गौतम बुद्ध की मृत्यु हो गई तो उसके बाद जो है चार बौद्ध संगीतियाँ आयोजित की गई थी। तो ये जो संगीतियाँ थी इसका स्थान है, समय है, शासक कौन था और अध्यक्ष कौन था, ये सबसे इंपॉर्टेंट है। और आपको बता दें कि एग्जाम में यहाँ से हर बार आपको देखने को मिलेगा। तो पहला जो इन जो पहली जो संगीति हुई थी ये राजगृह में हुई थी। ये सभी के सब बिहार में पड़ता है राजगृह, तो यहाँ पे हुई थी। समय की बात करें तो चार सौ तिरासी बीसी पूर्व हुई थी और उस समय जो शासक था वो अज्ञात शत्रु था और जो अध्यक्ष थे उस समय वो महाकश्यप थे। वहीं अगर हम बात करें तो दूसरी जो संगीति हुई थी वो वैशाली में हुई थी और ये तीन सौ तिरासी बीसी पूर्व हुई। इस समय जो शासक थे वो काला शोक थे और इस समय जो अध्यक्ष थे वो सभा कामी थे। इसके बाद जो तीसरी जो संगीति होती है वो पाटलिपुत्र में होती है। इसमें 250 से दो सौ इक्यावन बीसी के बीसी के बीच होती है। वहीं उस समय शासक अशोक रहते हैं और इस समय जो अध्यक्ष रहते हैं वो मांगलीपुत्र तीस रहते हैं। और जो चौथी होती है ये कुंडल ग्राम में होती है, ये बहत्तर एडी पूर्व होती है। वहीं इस समय जो शासक होते हैं वो कनिष्क होते हैं और इस समय जो अध्यक्ष होते हैं वसुमित्र और अश्वघोष होते हैं। तो देखिए इसमें अगर हम बात करें तो जो तीन जो संगतियाँ होती हैं ये बिहार में होती हैं, जबकि जो चौथी वाली है अंतिम कुंडल ग्राम ये जम्मू कश्मीर में पड़ता है, यहाँ पर ये संगीति हुई थी। तो इसमें आपको याद रखना है कि स्थान के नाम पूछा था एग्जाम में कि पहली संगीति कहाँ हुई थी, उस समय शासक कौन थे। इसी तरह पूछा था कि अंतिम जो संगीति थी वो कहाँ हुई थी, उस समय शासक कहाँ थे, कौन थे और उस समय जो अध्यक्ष थे वो कौन थे। तो इस प्रकार से यहाँ पे एग्जाम में ये पूछा गया है और अभी आप जब प्रैक्टिस सेट हम करेंगे तो आपको यहाँ से क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। तो इसलिए आप एक एक पॉइंट को ज़रूर नोट करें और उसके बाद आप इसको ज़रूर यहाँ पर पढ़ लें। अब देखिए आगे चलकर क्या होता है कि जो बौद्ध धर्म है ये दो भागों में डिवाइड हो जाता है, एक महायान और एक हीनयान। इन दो में दो में बढ़ जाता है बौद्ध धर्म। जो भारत के जो दक्षिण में है वहाँ हीनयान और उत्तर की ओर जो देश हैं वहाँ पे महायान संप्रदाय प्रचलित होता है। तो देखिए जो दक्षिण भारत के जो एरिया है भारत के, तो वहाँ पे हीनयान यहाँ पे धर्म जो है वो यहाँ पे फैलता है और जो ऊपर वाले हैं उत्तर वाले हैं वहाँ पे महायान जो संप्रदाय है इसका प्रचलन होता है। तो देख सकते हैं इस प्रकार से ये बौद्ध धर्म था। और हम बात करते हैं एग्जाम की दृष्टि से, क्योंकि जो एग्जाम में पूछे गए हैं वो इंपॉर्टेंट हैं और हम यहाँ पे बात करेंगे। तो देखिए यहाँ पे अगर हम बात करते हैं तो बौद्ध ग्रंथ पिटकों की रचना पाली भाषा में की गई है। वहीं जातक जो थी, एग्जाम में पूछा था जातक क्या है, तो जातक जो है वो बौद्ध ग्रंथ त्रिपिटक का सुत्त पिटक के अंतर्गत खुद कनिकाय का दसवां भाग है। इन कथाओं में भगवान बुद्ध के पूर्व जन्मों की कथाएं हैं। तो देखिए हमने त्रिपिटक की बात की थी, उसमें जो पहला वाला था सुत्त पिटक, उसके अंतर्गत जो है वो जातक आते हैं। जातक जो कथाएं हैं ये भगवान बुद्ध के पूर्व जन्मों की इसमें कथाओं के बारे में वर्णन किया गया है। नेक्स्ट पॉइंट है, शासक धर्मपाल ने बौद्धों के लिए विख्यात विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना की। यह बिहार के भागलपुर में है। बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछा गया है। और कि जो विक्रमशिला विश्वविद्यालय बहुत फेमस है, ये किसने की थी, तो कौन शासक था, तो धर्मपाल था। और ये कहाँ पर है, तो ये बिहार में है। इसी के साथ अगर हम बात करते हैं तो दुनिया का सबसे प्राचीन विश्वविद्यालय, देखिए दुनिया का सबसे प्राचीन विश्वविद्यालय जो है नालंदा विश्वविद्यालय है, जो कि बिहार में है। और इसकी स्थापना जो है गुप्त वंश के शासक कुमार गुप्त ने 450 ईसा में की थी। यहाँ बुद्ध कई बार आए, इसे बौद्ध शिक्षा के केंद्र के रूप में जाना जाता है। तो इस प्रकार से यहाँ पे mahatma budha जो थे वो कई बार आए थे और इसे जो है बौद्ध के शिक्षा केंद्र के रूप में जाना जाता है। गौतम बुद्ध को एशिया की रोशनी, ये पूछा था किसे कहा जाता है, द लाइट ऑफ एशिया किसे कहा जाता है, तो गौतम बुद्ध को कहा जाता है। बुद्ध में वैराग्य की भावना चार दृश्यों को देख करके, बूढ़ा, रोगी, लाश, संन्यासी को देखकर हुआ था। तो ये इस प्रकार से यहाँ पे एग्जाम में पूछा था, ये चार ऑप्शन दिया था कि किन चार दृश्य को देखा था उन्होंने, तो ये बदल दिया था, कहीं पर बूढ़ा के जगह पे भिखारी डाल देता है, कुछ डाल देता है। तो ये आपको याद रखना है, ये क्रम याद रखना है कि उन्होंने बूढ़े को देखा, उन्होंने बूढ़े को देखा, एक रोगी को देखा, लाश को देखा, संन्यासी को देखा। तो उन्होंने देखा कि सबसे जो सुखी है वो संन्यासी है, इसलिए वो संन्यासी बन गए। बुद्ध ने सर्वाधिक उपदेश जो दिए वो कहाँ दिए थे, तो श्रावस्ती में दिए। एग्जाम में पूछा गया है। बौद्ध धर्म के त्रिरत्न हैं बुद्ध, धर्म और संघ। mahatma budha शाक्य क्षत्रिय कुल के थे। बुद्ध चरित्र जिसे बौद्धों का रामायण कहा जाता है, इसकी जो रचना की थी वो अश्वघोष ने की थी। और वहीं धम्मपद जो है बौद्ध रचना गीता के समान पवित्र मानी जाती है। तो ये है इस प्रकार से यहाँ पे बौद्ध धर्म से इंपॉर्टेंट नोट्स हमने ज़्यादा भी यहाँ पर नहीं लिखा है क्योंकि हम एग्जाम की दृष्टि से यहाँ पर कर रहे हैं और इसमें ऐसा कुछ भी नहीं है जो यहाँ पर एग्जाम की दृष्टि से ना पूछा जाए और इससे बाहर यहाँ पे आपका कुछ आएगा भी नहीं, क्योंकि जब हम यहाँ पे प्रैक्टिस सेट करेंगे, अभी हम जैन धर्म करेंगे नेक्स्ट चैप्टर में, उसके बाद हम यहाँ पर प्रैक्टिस सेट करेंगे तो इसमें जितने भी क्वेश्चन हैं वो आपको वहाँ पे क्लियर हो जाएंगे। तो इसका नोट्स आप ज़रूर बना लें क्योंकि एन के नोट्स हैं ये और इम्पोर्टेंट नोट्स हैं। तो यहाँ पे अपनी तैयारी के साथ जारी रखें और ये नोट जो है ये कंटिन्यू बनाते रहें। इसके साथ ही अगर आपकी कोई इसमें राय है नोट्स को लेकर के तो आप अपनी कमेंट ज़रूर करें, राय ज़रूर दें कि अगर इसमें कुछ और चीज़ जोड़ना है या कुछ इसमें यहाँ पर आ, कुछ एडवांस में यहाँ पर कुछ और करना है या फिर इतना सफिशिएंट है या और कुछ करना है, तो ये आप कमेंट करके बता सकते हैं।